प्यारे बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है Ramadan Tutorial में। madhyamik हिस्ट्री के चैप्टर नंबर 2 रिफॉर्म कैरेक्टरिस्टिक्स एंड ऑब्जर्वेशन, इस पर हम आज की वीडियो शूट कर रहे हैं। आज के इस वीडियो में इस चैप्टर नंबर 2 का ओवरऑल आपको आइडिया मिलेगा। अगर आप इस चैप्टर को वन शॉट में रिवाइज करना चाहते हैं तो कौन से की पॉइंट्स हैं जिनको आपको रिवाइज करना चाहिए, आज के इस वीडियो में आपको बताई जाएगी। अगर आप जानना चाहते हैं तो चलो आज का वीडियो डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। बच्चों, तो अब हम स्टार्ट करेंगे अपना डिस्कशन हिस्ट्री के चैप्टर नंबर 2 रिफॉर्म कैरेक्टरिस्टिक्स एंड ऑब्जर्वेशन पर। लेकिन इससे पहले कि हम उसके डिस्कशन को शुरू करें, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको समझना पड़ेगा और बहुत सारे बैकग्राउंड के इन्फॉर्मेशन है जिन्हें आपको जानना पड़ेगा। इन सबको जानने के बाद हम इस चैप्टर के मेन कंटेंट्स को समझ पाएंगे बहुत बेहतरीन तरीके से। तो अगर आप इन सबको जानना चाहते हैं तो प्लीज़ हमें पूरा फॉलो कीजिए, जिससे आपको पूरी चीज़ समझ में आए। सबसे पहले आप देख सकते हैं मैंने पहला लाइन लिखा है phase towards a new collectivity. ये मैंने क्यों मेंशन किया है? अगर आप सिलेबस फॉलो करेंगे तो वहां पर भी मेंशन किया गया है। और फेज 2 चैप्टर नंबर 5 से स्टार्ट होता है, जो कि रिड्यूस सिलेबस का पहला चैप्टर है, मतलब आखिरी चैप्टर हमारे सिलेबस के लिए है। तो ये जो दो फेजेस डिवाइड किए गए हैं, ये किस लिए डिवाइडेड किए गए हैं, ये भी हमें समझना पड़ेगा। इस फेज 1 में हमें डिस्कशन करना है एक नई कलेक्टिविटी, मतलब सब लोग यूनाइट होना स्टार्ट हुए। लेकिन एक बात सोचने वाली है, किस टाइम के यूनिटी की बात की जा रही है। तो यहाँ पर आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज समझना है, हम जिस हिस्ट्री का डिस्कशन कर रहे हैं ये इंडियन हिस्ट्री है। पर इंडियन हिस्ट्री कब से कब तक? ये इंडियन हिस्ट्री है मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री, यानी जब अंग्रेज भारत में आए और तब से लेकर जो हिस्ट्री अब तक रची गई है उस हिस्ट्री के पीरियड को हम मॉडर्न हिस्ट्री में डिस्कस करते हैं और उसका इंडियन पार्ट हम सिर्फ पढ़ रहे हैं। ऐसा नहीं है कि इंडिया के बाहर ऐसी कोई हिस्ट्री नहीं बनी है, बिल्कुल बनी है, लेकिन उसका जो इंडियन पार्ट है वो हमारे class 10 के सिलेबस में है। तो हमारा जो सिलेबस स्टार्ट होता है वो अप्रॉक्सीमेटली 1847 का टाइम ले सकते हैं आ, या उससे कुछ पहले का वक्त ले सकते हैं। वहाँ से हमारी ये हिस्ट्री स्टार्ट होती है जिसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। ये मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री है। तो आपको तो सबसे पहला बात समझ में आ गया कि हम किस टाइम के हिस्ट्री के डिस्कशन कर रहे हैं। अब अगर आप इसे थोड़ा सा अपना बैकग्राउंड नॉलेज के साथ कंपेयर करके देखें तो जो क्लास 9 में आपने हिस्ट्री पढ़ी थी वो बिल्कुल इससे डिफरेंट थी। वहां पर मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री के साथ कनेक्शन कुछ भी स्टैब्लिश नहीं था। एंड ऑफ द चैप्टर में आपको एक कंपैरिजन मिला था। खैर, अब आते हैं अपने सब्जेक्ट टॉपिक पे। तो इस चैप्टर का नाम क्या है? madhyamik हिस्ट्री। इस चैप्टर नंबर 2 का नाम है रिफॉर्म कैरेक्टरिस्टिक्स एंड ऑब्जर्वेशन। तो आज के इस चैप्टर में हम डिफरेंट रिफॉर्म्स को जानने वाले हैं।
इस चैप्टर के कंटेंट जो हैं वो डिफरेंट रिफॉर्म्स के बारे में हमें बताएगा। रिफॉर्म्स मतलब जो चेंजेस आए, जो गलत थे जिनको सही किया गया, कहाँ कहाँ गलतियां थी ये जानना भी ज़रूरी है। अगर आप उनको जानोगे नहीं तो फिर उनको ठीक कैसे करोगे। तो गलतियां क्या थी और उनको ठीक करने के लिए कौन-कौन से स्टेप लिए गए, ये सारा इस चैप्टर का कंटेंट है। चलिए अब हम लोग इस चैप्टर के कंटेंट को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। बच्चों, अब आपके सामने कंटेंट है। इन कंटेंट को मैं डिस्कस करना स्टार्ट करूंगा। कंटेंट के डिस्कशन में सबसे पहले देखते हैं कि इस chapter number 2 reforms and characteristics में कितने भाग हैं। जैसा कि मैंने बताया 5 भाग। इन 5 भाग में पहला भाग क्या है, नाइनटीन्थ सेंचुरी Bengal, यानी 1800 के बाद से जो Bengal स्टार्ट हुआ है, जिसे नाइनटीन्थ सेंचुरी में काउंट करेंगे। Reflection of society in periodicals, newspaper and literature. तो हम पढ़ने वाले हैं पीरियोडिकल्स यानी कि मैगजीन्स एंड ऑल, न्यूज़पेपर्स और लिटरेचर के बारे में जो नाइनटीन्थ सेंचुरी में लिखी गई। अगर हम इन्हें स्टडी करेंगे तो हमें उस टाइम के समाज, सोसाइटी का रिफ्लेक्शन देखने मिलेगा, जानकारी मिलेगी। अब उस टाइम पे कौन से पीरियोडिकल, न्यूज़पेपर और लिटरेचर्स थे उनके बारे में जानते हैं। इनका डिस्कशन इलेबरेट किया जाएगा जब हम इस वीडियो के अंदर एंटर करेंगे। फिलहाल इस चैप्टर में, आज के इस वीडियो में हम इनके सिर्फ नाम को जानेंगे। पहला है बामबोधनी। बामबोधनी पत्रिका एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है। आपकी नज़र में भले ये क्वेश्चन है, लेकिन याद रखिए उस वक्त के समाज के लिए, समाज के कैसा है उसे दिखाने के लिए बामबोधनी पत्रिका बहुत इंपॉर्टेंट थी, ये मैगजीन। इसके बाद हिंदू पैट्रियट नाम की एक और मैगजीन थी। हुतुम पौचार नक्शा, ये भी। नील दर्पण, नील दर्पण दरअसल एक नाटक था, लिटरेचर का पार्ट होगा, जिसमें नील की खेती करने वाले किसानों पर हो रहे अत्याचार के बारे में बताया गया था, किस तरह से उन्हें टॉर्चर किया जा रहा था, ये हम लोग इस नील दर्पण के आ, इस पूरे नाटक को देखकर जान सकते हैं। ग्राम वार्ता पत्रिका, ये भी एक इम्पॉर्टेंट उस टाइम का न्यूज़पेपर रहा है, पीरियोडिकल रहा है, जिससे हमें उस टाइम के सोसाइटी की इन्फॉर्मेशन मिलती है। I hope कि जो फर्स्ट पार्ट है जहां पर हम सोसाइटी में समझ रहे हैं, क्योंकि सोसाइटी में क्या प्रॉब्लम्स है पहले ये जानना ज़रूरी है, जिसके लिए हम लोगों ने नाइनटीन सेंचुरी Bengal का सोसाइटी के रिफ्लेक्शन को जानने के लिए उस टाइम के न्यूज़पेपर्स को, पीरियोडिकल्स को और लिटरेचर्स को पढ़ा। अब चलिए हम जानते हैं कि इनको ठीक कैसे करें। तो इनको ठीक करने के लिए हम लोग मेनली तीन तरह के रिफॉर्म्स पे डिवाइड करेंगे, एजुकेशनल, सोसाइटी यानी कि जो सोशल, एंड फाइनल हमारा एक, एक, एक रिफॉर्म हम लोग लेके आएंगे जो हमारा रिलीजियस होगा। इन तीन फॉर्म्स को हम लोग पढ़ेंगे, जिसमें सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे रिलीजियस पर, एजुकेशन पर। तो चलिए एजुकेशन रिफॉर्म्स के बारे में जानते हैं। इस चैप्टर का सेकेंड मेजर आर्टिकल होने वाला है 2.2 19th century Bengal educational reforms. Educational reforms में क्या-क्या एजुकेशनल रिफॉर्म्स उस टाइम के समाज में आए थे उनको जानते हैं। सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा conflicts between oriental and western education.
इंडिया का अपना एजुकेशन सिस्टम रहा है और उस टाइम पे चूंकि अंग्रेज हम पर रूल कर रहे थे तो ड्यू टू इंग्लिश पीपल हमारा वेस्टर्न एजुकेशन भी हमारे सामने आ रहा था। इन दोनों के बीच में इंडियंस कंफ्यूज थे और एक उनके बीच में कन्फ्लिक्शंस था कि ओरिएंटल एजुकेशन सिस्टम को फॉलो किया जाए या वेस्टर्न एजुकेशन सिस्टम को इम्प्लीमेंट किया जाए। इन दोनों के इस कन्फ्लिक्शन को बहुत ज़्यादा वैल्यू दी जाएगी, हम लोग इसे अच्छे से इलैबोरेटली समझेंगे। फाइनली ये दिखता हुआ नजर आएगा कि growth of English education society में स्टार्ट हो रही है, यानी कि किसी तरह से इन कन्फ्लिक्शन के बावजूद इंग्लिश एजुकेशन जो है उसमें डेवलपमेंट ज़्यादा होने लगी। इसके बाद हम नोटिस करेंगे ईश्वरचंद्र विद्यासागर, जिन्होंने वुमेन्स एजुकेशन को काफ़ी वैल्यू दी और उसके बारे में समाज को जागरूक किया। वुमेन्स एजुकेशन में Bengal जितना आगे रहा बाकी सारे स्टेट से, वो रिमार्केबल था। इसलिए ईश्वरचंद्र विद्यासागर और वुमेन्स एजुकेशन को समझना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद हम लोग देखेंगे Indian initiatives for the spread of western education. Western education के बारे में कन्फ्लिक्शन ओरिएंटल एजुकेशन से था, लेकिन फिर भी समाज में इंग्लिश एजुकेशन चलने लगा था, वुमेन्स एजुकेशन भी स्टार्ट हो चुकी थी, तो लगभग सोसाइटी ने एक्सेप्ट कर लिया था कि वेस्टर्न एजुकेशन इंपॉर्टेंट है और इसके बाद इंडियंस ने इनिशिएटिव लेना स्टार्ट किया। राजा राम मोहन रॉय और राजा राधाकांत देव के बारे में भी हम लोग जानेंगे। कुछ और इनिशिएटिव देखेंगे जहां जो वेस्टर्न एजुकेशन को प्रमोट करते हुए लिए गए। यहां पर मेडिकल साइंस के बारे में भी हम लोग जानेंगे, Calcutta medical college and the development of medical science, ये भी हम जानेंगे। इसके बाद Calcutta university and growth of higher education. सिर्फ एजुकेशन को एक लिमिट तक नहीं बल्कि हायर एजुकेशन की तरफ भी ट्रेंड करवाया गया। इस तरह से ये जो पूरे एजुकेशनल रिफॉर्म्स हुए इन सबको हम स्टडी करेंगे। I hope आपको समझ आया। पहले ओरिएंटल के रेस्पेक्ट में हम लोगों ने वेस्टर्न को देखा, फिर वेस्टर्न पर का पल्ला भारी होते हुए दिखा, जहां पर इंग्लिश एजुकेशन को सपोर्ट किया गया, वुमेन्स एजुकेशन सामने आया, इंडियंस इसको सपोर्ट करने लगे और भी कुछ इनिशिएटिव्स लिए गए, फिर मेडिकल कॉलेजेस में का डेवलपमेंट हुआ और फाइनली हायर एजुकेशन और आगे बढ़ पाए। तो ये हमारे कुछ एजुकेशनल रिफॉर्म्स हुए, कुछ नहीं मेजर एजुकेशनल रिफॉर्म्स हुए। इस चैप्टर का सेकेंड कंटेंट ये था। इसके बाद जैसा कि मैंने बताया कि अब सोसाइटी में रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, सोसाइटी में कुछ चीज़ें हैं जो गलत हो रही थी, तो सोशल रिफॉर्म्स को जानेंगे आर्टिकल नंबर 2.3 में। 2.3 आर्टिकल समाज में जो दोष मौजूद है उनको दूर करने का चाहती है। यहाँ पर समाज में जो, जो रिफॉर्म्स की ज़रूरत थी उसमें बहुत सारे पॉइंट्स हैं, लेकिन कुछ एक्टिविटीज़ इंपॉर्टेंट थी। यहाँ पर ब्रह्म समाज का नाम आएगा।
ब्रह्म समाज और उसके डिफरेंट डिनोमिनेशंस बने जिन्होंने अलग-अलग काम किए। उनके साथ हम लोग देवेंद्र नाथ टैगोर, केशव चंद्र सेन का नाम सुनेंगे और विजय कृष्ण गोस्वामी के नाम भी सुनेंगे। समाज में ब्रह्म समाज ने बहुत हेल्प किया समाज में सोशल को सोसाइटी को रिफॉर्म करने में, और इस टाइम पर एक बहुत बड़ा सोशल रिफॉर्म हुआ जिसका नाम है anti sati movement. Sati movement I think सारे लोग ही जानते हैं कि सती मूवमेंट में एक्चुअली जब किसी पत्नी के पति हस्बैंड का डेथ हो जाता था तो उसके साथ पत्नी को भी जला दिया जाता था उसके बॉडी के साथ। ये बहुत गलत है, सुन के ही आप लोगों को बहुत बुरा लग रहा होगा। इस सती मूवमेंट के, इस सती को, इस प्रथा को बंद करने के लिए एंटी सती मूवमेंट स्टार्ट की गई, जिसके बारे में हम लोग सोशल रिफॉर्म्स में पढ़ेंगे। इसके बाद यंग Bengal और लुइस हेनरी विवियन डेरोजियो के बारे में जानेंगे और फाइनली हम एक समाज की बहुत बड़ी दोष को दूर करेंगे जिसमें होगा widow remarriage act. Widow remarriage movement start करके फाइनली एक एक्ट स्टैब्लिश किया गया जिसमें विडोज रीमैरिज कर सकती हैं। ये सोसाइटी में होने वाले रिफॉर्म्स थे। तो ब्रह्म समाज और उनके डिनोमिनेशंस ने कुछ रिफॉर्म्स किए, एंटी सती मूवमेंट हुआ, यंग Bengal स्टैब्लिश किया गया और विडो का रीमैरिज का एक्ट लाया गया। अब जब समाज के सुधार हो चुके हैं तो जरूरत था हम अपने अंदर एक बड़े पैमाने पर सुधार करें, हमारे रिलीजियस थिंकिंग्स थॉट्स को चेंज करें। इसमें 2.4 आर्टिकल है जहां पर हम लोग अपने रिलीजियस रिफॉर्म्स को देखेंगे। यहाँ पर बहुत बड़ा नाम आता है ब्रह्म मूवमेंट का, जिसने, जिसके बारे में हम काफ़ी इलेबरेट डिस्कस करेंगे, इसके वैल्यूएशन, डिवीजन्स, कैरेक्टरिस्टिक्स और ऑब्जर्वेशन में। अगर हम रिलीजियस रिफॉर्म्स की बात कर रहे हैं तो किसी भी हाल में स्वामी विवेकानंद को भूल नहीं सकते, जिन्होंने रिलीजियस रिफॉर्म्स में बहुत बड़ा योगदान दिया। और स्वामी विवेकानंद से के साथ साथ रामकृष्ण, उनका भी नाम आना चाहिए। उन्होंने उनका जो कंसेप्ट था सर्वधर्म समन्वय, उसे स्टैब्लिश किया, जिसके बाद ही हम लोगों ने स्वामी विवेकानंद को अपने रिलीजियस रिफॉर्म्स के, के साथ आते हुए देखा। तो इनके बारे में भी हम लोग डिस्कस करें। ये तो हो गए इस चैप्टर के मेजर कंटेंट्स। एक और माइनर सा कंटेंट बाकी है, लेकिन माइनर कहना गलत होगा, क्वेश्चंस इस पर भी पूछे जाते हैं। Nature and assessment of Bengal Renaissance, इस पर हमारी ओपिनियन और जो चीज़ें हैं, डिस्कशन है, उनको करेंगे। इस तरह से इस पूरे चैप्टर के कंटेंट्स को हम डिवाइड करते हैं टोटल 5 पार्ट्स में। तो बच्चों, आज की इस वीडियो में मैंने आपको एक ओवरव्यू बताने की कोशिश की reform characteristics and observation chapter number 2 madhyamik history का।
मेरी पूरी कोशिश होगी कि मैं आने वाले पांच वीडियोस में इन पांच पार्ट्स को एवरी वीडियो में एक पार्ट के साथ कंप्लीट करके आपको समझाता हुआ चलूं, ताकि आने वाले पांच पार्ट्स में यानी विद इन अ मंथ और अप्रॉक्सीमेटली वन एंड हाफ मंथ मैं इस पूरे चैप्टर को कंप्लीट करूं। हिस्ट्री की वीडियोस एवरी थर्सडे सुबह साढ़े दस बजे आ रही है, लेकिन जिस तरह से आप इन बच्चे इन वीडियोस को व्यूज़ दे रहे हैं, देख के लग रहा है प्रीमियर अटेंड न करने पर कि आई थिंक ये टाइम अप्रोप्रिएट नहीं है। तो प्लीज़ अपना टाइम ज़रूर कमेंट करें, जिससे मुझे ये पता चले कि किस अप्रोप्रिएट टाइम पे मैं इस वीडियो को पब्लिश करूं, जिस टाइम पर कन्वीनियंट होगा, जिससे आप ज़्यादातर बच्चे इसे प्रीमियर को अटेंड करें और मुझे मोटिवेशन मिले कि मैं हार्ड वर्क कंटिन्यू कर पाऊँ। मैं बहुत मेहनत से इन वीडियोस को बना रहा हूँ और उस पर प्रॉपर व्यूज़ नहीं आने की वजह से मुझे मोटिवेशन नहीं मिल रहा है कि मैं अपने इस हार्ड वर्क को कंटिन्यू कर पाऊँ। आपका लाइक, आपका शेयर और आपका प्रीमियर को अटेंड करना हमें मोटिवेट करता है कि इस तरह से मैं आप लोगों के लिए हार्ड वर्क कंटिन्यू करूं। आज के इस वीडियो में हमारे पास इतने ही डिस्कशन रहेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then do take care.